सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए और साथ में दिये गए बेल आइकन के नोटिफिकेशन्स को आल पे कर दीजिए ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो सबसे पहले तो नमस्क्राइब दोस्तों आप देख रहें कुनाल देन्वेल प्लैनेट और मैं हूं कुनाल आपके साथ तो दोस्तों आज आपके लिए एक बहुत रेयर कलर के कबूत्रों की वीडियो आने लगी है मलवाई के अंदर ही पंजाबी कबूत्रों में काले भवरों की कोई लो कबूत्रों के बच्चे हैं लेकिन सारे रिजल्टेड पेर्ज है और उडान कितनी है इन में मैं बोलूंगा उसके बजाए मैं आपको बताई देता हूं यह बच्चे जो हैं दिली कप के लिए त्यार हो रहे है तो इनका रिजल्ट आपको सबका पर्चे पे मिल जाएगा को जो भी रिजल्ट होगा मेरे हिसाब से धार बच्चों का रिजल्ट अच्छा होना चाहिए बाकी अभी कुछ को बूत्रों को हम गृट खिला रही है आप देख सकते कितना शॉश्यक्स कबूतर ग्रिट खाते है कि अग देख सकते दोस्तों उसमें वी ग्रिट है इसके अब देख लीजिए तो काफी शौक से खाते हैं कबूतर ग्रिट तो किसी भाई को ग्रिट की रिक्वार्मेंट हो तो वह हमार को बता सकते हैं मैं आपको दिखा भी देता हूं वर्सलागा की ग्रिट यह लगती कैसे हैं लेकिन यह स्वी अंदर कैल्चम वेगरा भरपूर र केल्चम की कमी से होने वाली कोई भी विमारी है वो भी कबूतरों में नहीं होती है तो पहले आप ग्रिट देखिए फिर चलते वीडियो की तरफ तो वाई असल में इस टाइप की ग्रिट होती है यह इसमें शंग सिप्यां कार्बन वगएरा थारी चीड होती है जो कबूत थोड़ा था शौक करा दिया आप देखें यह हमारे में बड़े कबूतर हैं जो 17 कबूतरों वाली बादी में उड़ाए जाएंगे और बाकी वर्सल लागा की ग्रिट है अगर आपको चाहिए हो तो आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर पे कॉन्टैक करके और कर सकते हैं त तो यह में पस एक दो तीन चार पांच छे साथ नो दस ग्यारा के करीब हो गए हम भी अंदर एक दो बच्चे और निकल रहे हैं तो दोस्तों यह बॉड़ी लाइन है इन कबूतरों की यह बॉड़ी लाइन है इन कबूतरों की आप देख सकते हैं बैठक बिरकुल खड़े कबूतर है तो अब आपको कुछ इन में से एक-डो कबूतरों का शॉक कराते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम जो लेकर आएं कि हरा पठ्था लेकर कर काई अब आख देखियां इस पारहें कबूतर के देखियां अभी तो लेकर या रहा है ज़ाड़ कर के अब यह बच्चो क्वालिटी के बच्चे हैं अब दूसरा इसका दिखाते हैं इसका रिंग नूम्बर है तरहे सारी मेरे घर की ब्रीड आना ओस्टों रिंग मारैसेवेंटिय। दिखहते हैं आपको दोस्तों एग पठाें अला है यह उसके भाई है यह विर्कुल ऑपने पकड़े के तब ही पता चलता है यह कभूतर के पंजे है और किसका रिंग नमबर है सोड़ा गंड़ा यह हो रहा पर आप यही देख लो मैं कि इसके मेरे घर की बृड़ीद मेरे रिंग डाली हुए है इसको इसका है 200 बेरिंग नंबर इस बच्चे का और बिरकुल आप यह कह सकते हैं कि कागज यह कबूतर अभी मैं इसको छोड़के भी दिखाता हूं आपको अब देखें इनकी बैठक एकदम खड़े खड़े बच्चे तो भाई अब आपको दिखाते हैं अपने भवरे बच्चे कुछ तो आप देखिए भवरे बच्चे की पहले आंक देखिया कि अब है कि यह आंखे कभूतर की कि यह पर है के यह अभी खुछ कली का ही है बच्चा यह खारे छोटे क्प के लिए तियार कर रहे हम तो यह भवरे छोटे बच्चे वालों में और या पणजे आप देखिए इनके घर की बीड़ इए भी आपको यह अपने घर के रिंग है इनके पैर में तो भाई यह एक बच्चा था अब इसी में से पहले इसको छोड़के दिखाते हैं आप बैठक देखे कब उतरगी कितनी शांदार बैठक आती है इनकी वह देखे एक दम खड़े खड़े बच्चे आते हैं भी थोड़े बहुते पर ज़ाड़े पर ज़ाड़के जो भी यह बाजी तक है सेट हो जाएंगे हमारे तो भाई एक रेयर में से रेयर कलर और दिखाते हैं आपको यह चॉकलेट ही भवरा है हमारा तो अच्छा इसके साथ ही मैं आपको एक चीज बता दो दोस्तो थोड़ा सा वेट कीजिए आपको इंडिया का सबसे सिस्टेमाटिक लॉफ्ट दिखाएंगे पूरी इंडिया का सबसे बड़े की बात निकर रहा सबसे सिस्टेमाटिक लॉफ्ट की बात कर रहा हूं जिस लॉफ्ट में हर चीज जो है एक सिस्टम से होईगी अब वो लॉफ्ट किसका है वो जानने के लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा लेकिन आपको इंडिया का सबसे सिस्टेमेटिक लॉफ्ट दिखाएंगे उन भाई सामने काफी दिल से बनाए और सारी चीज एक एक चीज दियान में रखते वे बनाई है तो वो दिखाएंगे आपको वो लॉफ्ट है किसका बाकी आ सब्सक्राइब करें चौकलेटी पन में और यह इसके पर देखिए आप कितने शांदार पूरे घुमावदार और चोड़े चोड़े पर हैं आँख देखिए आपको बूतर की कितनी जबरतस्त तांक है इनकी तो इसको भी छोड़के दिखाते हैं आपको अंदर तो बाई यह कुछ मेरे भवरे कब उतर थे एक चौकलेटी भवरा और दिखाते हैं आपको एक छोटा इसी का भाई और निकला हुए यह चौकलेटी में से निकला हुए एक चौकलेटी जो था वो उपर वो बैठा है और एक इसी का भाई यह वाल है तो अब आपको इसका भी शौक कराते हैं यह भी वैसे ज्यादा गोल्डन है पर यह उत्मा गोल्डन रहेगा नहीं जितना है में को लग रहे है यह भी वैसा साही हो जाएगा जाड़ करके बा सब्सक्राइब है मलवईयों में आख देखिए अभी इसकी आख प्रॉपर साफ नहीं हुए है लेकिन साफ करने के बाद में इसकी भी वाइट आइज हो जाएगी तो मुमिया चोंच है कबूतर की और यह पंजे है कबूतर के और अब यह थोड़े बीट वीट लग रहे ल तो आप साथ साथ यह भी देख सकते हो कि यह जोड़े वाले कबूतर करते चाओ से ग्लिट खा रहे हैं तो भाई ये कुछ कbouter भोकर था इनमें से कुछ कुछ कबूदर मैंने आपको दिखाए जो ये वाले mostly जो बच्चे है ये बच्चे वाले कप के लिए रखे हैं जो इसके अंदर है तो भाई जैसे मैंने आपको शुरुआत में बताया था यह तीन जोडों कई बच्चे हैं सारे तो दो, तीन, चार बच्चे दिखा दिए, सारे दिखा दिए, एक ही बात है, तो आप कभी ज़ादा टाइम नहीं लेंगे और अब tuned in रहे हैं इंडिया के सबसे best loft के लिए इंडिया का सबसे best loft दिखाएंगे जो आप लोग को भी inspire करेगा अपना loft बढ़िया बनाने के लिए बहुत जल्द आपको दिखाएंगे इंडिया का सबसे systematic loft सबसे अच्छा नहीं, सबसे बढ़ा नहीं, सबसे systematic तो बहुत जल्द दिखाएंगे आपको शौक कराएंगे तो तब तक के लिए ट्यून डेन रही है और ये मेरे कुछ काले भवरे बच्चे थे जो मैंने आपको इस वीडियो में दिखाए और ये वीडियो देखने के लिए आपको बहुत भँत धन्यवाद चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करें बिना ना जाना ऐसी बहुत सारी इंट्रस्टिंग वीडियो आगे आती रहती है